प्रिय विद्यार्थियों, वेलकम स्टूडेंट्स। इस बार हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण अध्याय, मेन चैप्टर की बात करने वाले हैं। मेरी कोशिश रहेगी कि इसकी पूरी बात आप समझ सकें। ये हमारे एनसीईआरटी का चैप्टर है, अध्याय है, जिसमें आप हिंदी में जिसे कणों का निकाय और दृढ़ पिंड कहते हैं, अंग्रेजी में इसे system of particles and rigid body कहते हैं। मैं हिंदी के साथ साथ हिंदी वाले बच्चों के लिए साथ में अंग्रेजी के शब्दावली इसके लिए दिए जा रहा हूं क्योंकि आप लोग जब भी आज बारहवीं करके किसी भी साइंस के सब्जेक्ट्स को आगे बढ़ाएंगे तो वहां पर समझिए वो इंग्लिश ही माध्यम है आज की तारीख में। भविष्य में हिंदी हो जाएगी उसकी बात अलग है, लेकिन आज वो सिर्फ अंग्रेजी में है, तो आपको अंग्रेजी के शब्दों को हिंदी के साथ जरूर समझ लेना चाहिए। रिजिड बॉडी, और जो लोग अंग्रेजी माध्यम में पढ़ते हैं उनको तो बात क्लियर हो ही जाएगी। रिजिड बॉडी, आइए पहले बात करते हैं रिजिड बॉडी। अगर आप एक आम आदमी की भाषा में आप बात करें रिजिड बॉडी की, जिसे कि आप हिंदी में दृढ़ पिंड कहते हैं, क्या है? आप रबड़ को रिजिड नहीं मानेंगे, लोहे को रिजिड मानेंगे, प्लास्टिक को रिजिड नहीं मानेंगे, इत्यादि इत्यादि। माने एक कड़ी बॉडी। ठीक, आइए जरा इसको हम समझते हैं। बेसिकली रिजिड बॉडी का मतलब होता है, और हिंदी में जो आपने देखा इसका नाम कणों का निकाय, और अंग्रेजी में आपने System of Particles. अभी तक आपने जितनी PHYSICS, जितना भौतिक शास्त्र पढ़ा है, उस सब में आपने क्या पढ़ा? कोई बॉडी चलती है, कोई चीज चल रही है, उसकी energy half M V square, potential energy M G H, गतिज ऊर्जा हाफ एम वी स्क्वायर। तो वो वी क्या है? उस मास एम की वेलोसिटी। गति किसकी है वो? उस मास एम की। अब हम बात करने वाले हैं बहुत से मासेस को जोड़कर, बहुत से कणों को जोड़ करके एक बॉडी बनी है। इनफैक्ट वास्तव में आप जो भी पढ़े हैं अभी तक, आपने पॉइंट ऑब्जेक्ट को पढ़ा है। अब बड़ी बॉडी तो अब बनने वाली है जो वाकई नेचर में है। तो रिजिड बॉडी में क्या होता है, बहुत से पार्टिकल्स हैं, बहुत से कण हैं जो पड़े हुए हैं, लेकिन इसकी खास बात क्या है कि आपसी दूरी, मतलब जैसे आपस में एक दूसरे के परिवेश में, एक दूसरे के रिस्पेक्ट में, so all the particles are at constant distance with each other. जब तक वो कांस्टेंट डिस्टेंस है, वो एक दूसरे से सेम दूरी पर है, तब तक वो बॉडी रिजिड है। मतलब आप समझिए कि वैक्यूम में रखा हुआ सैंड का, बालू का, मिट्टी का ढेर भी रिजिड है, लेकिन हथौड़ा मारने के बाद आफ्टर हैमरिंग आप समझिए कि लोहा भी रिजिड नहीं है, क्योंकि उसके पार्टिकल भी हिल जाएंगे। तो इसको हम रिजिड बॉडी कहते हैं। डेफिनेशन देखते हैं हम अंग्रेजी में क्या बोलते हैं। पहली चीज, rigid body is defined as the body which does not undergo any change or shape, shape or volume when external forces are applied. मतलब इतनी ही, इतना ही फोर्स लगाना है आपने, इतना ही बल लगाना है कि उसके इंटरनल पार्टिकल्स के बीच की दूरी आपने नहीं बदलनी। Ideally a rigid body is a body with a perfect, definite and unchanging shape. Definite shape है पहली बात, और अनचेंजिंग माने उसकी शेप आपको बदल नहीं सकते। डेफिनेट माने फिक्स्ड शेप है, और distance between different pairs do not change, माने जितने भी आप जोड़ीदार कण बनाइए, वन टू दो तीन चार पांच, उनके बीच की दूरी आपके पास हमेशा फिक्स्ड है। ये बात उसमें कही जाती है। आइए इसको आगे करते हैं। अब इस चीज में हमको एक पॉइंट निकालना पड़ता है जिसको आप द्रव्यमान, सेंटर ऑफ मास कहते हैं, ठीक है, आप द्रव्य केंद्र कह सकते हैं, द्रव्यमान केंद्र कहते हैं उसको, जहां पर सेंटर ऑफ मास। अब ध्यान दीजिएगा, जहां पर आपने केंद्र माना है वहां पर जरूरी नहीं कि सारा मास हो। हम कहते हैं एक ऐसा पॉइंट जहां पर अंग्रेजी में भी क्या लिखा है, सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड, ऐसा माना गया है कि वो बॉडी का मास वहां है, उसको हम लोग कह रहे हैं सेंटर ऑफ मास, द्रव्यमान केंद्र। और इससे हल्का सा मिलता जुलता पॉइंट है सेंटर ऑफ ग्रेविटी, जिसको आप गुरुत्वाकर्षण केंद्र कहते हैं। गुरुत्वाकर्षण केंद्र या सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या है, जहां पर अब मैंने आपको बताया बहुत से कण हो गए, हर कण के ऊपर अर्थ अपनी फोर्स लगाएगी, धरती अपनी फोर्स लगाएगी, अपनी तरफ खींचेगी, ग्रेविटी उस पर काम करेगी। अब इतने सारे जो बल लगेंगे, इतनी सारी जो फोर्सेस लगेंगी, उनका कोई एक रिजल्टेंट होगा ना। वेक्टर में आपको पता है बहुत सी वेलोसिटीज हो तो एक फाइनल वेलोसिटी रिजल्टेंट कहलाती है। तो इसी प्रकार इसका जो रिजल्टेंट निकलेगा सारी फोर्सेस का, वो जिस पॉइंट पर लग रहा है उसका नाम सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, गुरुत्व केंद्र है। अब मैं आपको ये और बता दूं कि अर्थ के आसपास नॉर्मली हमारे पास जितने भी बॉडीज हैं, हमारे पास सेंटर ऑफ मास माने द्रव्यमान केंद्र और गुरुत्व केंद्र, ये दोनों एक ही चीज है। सेंटर ऑफ मास और सेंटर ऑफ ग्रेविटी दोनों एक ही चीज है। कहां पर ये अलग होंगे ये मैं ग्रेविटी के चैप्टर में आपको बताऊंगा, जब वो अर्थ के बाहर चीज है और उसके बहुत ज्यादा साइज है वगैरह वगैरह, कई चीजें होने के बाद तब हमारा सेंटर ऑफ मास और सेंटर ऑफ ग्रेविटी अलग हो सकता है, तब तक सेम ही है आपके इस समय के अध्याय के लिहाज से। आइए थोड़ा इसको समझते हैं। अब जैसे सेंटर ऑफ मास है वो निकालना कैसा है, इसका एक मैथमेटिकल फॉर्म आपके पास अभी अगले उसमें आ जाएगा कि सेंटर ऑफ मास निकालना कैसे, वो एक अलग बात हो गई। लेकिन आपको प्रैक्टिकली किसी बॉडी का सेंटर ऑफ मास निकालना है, रिजिड बॉडी है, उसके कण आपस में पास पास नहीं आ रहे, मान लीजिए ये रिजिड बॉडी है, किसी अनोखी सी शेप बना दी, तो आप इसके किसी एक ऊपर के पॉइंट पर इसको टांग दीजिए और वहाँ से जो लाइन नीचे जाएगी, जो ये आपके सामने लाइन जा रही है, इसका मतलब जहाँ पर ये बैलेंस हो रहा है इसका सेंटर ऑफ मास इस लाइन के ऊपर है। अब आप सोच सकते हैं लाइन के ऊपर है नीचे, तो वो पॉइंट कैसे निकाला जाए। आप यही काम, यही काम जो आपने यहाँ किया, इसके कोई और पॉइंट को पकड़ लीजिए, राइट वाला पॉइंट पकड़ के उसको टांग लीजिए, लेफ्ट वाला पॉइंट पकड़ के उसको टांग लीजिए, कहीं से भी और टांग लीजिए। मान लीजिए अपन ने इस बॉडी को थोड़ा मोड़ दिया, अब जो पुराना हमने जो ये रॉड, ये रेड कलर की लाइन, लाल रंग की लाइन खींची है, वो कौन सी है, देखिए ये खींची हुई है। अब मैंने ऊपर से इसको बाँध दिया इस पॉइंट से, अब जहाँ पर ये दोनों लाइनें क्रॉस कर रही हैं वही इसका सेंटर ऑफ मास है। क्योंकि देखिए इसमें हमने निकाला क्या है, इसमें हमने निकाला सेंटर ऑफ ग्रेविटी है। हमने किस मेथड से निकाला, देखिए किस मेथड से निकाला, ग्रेविटी के मेथड से निकाला ना, हमने गुरुत्व केंद्र की मेथड से निकाला, गुरुत्वाकर्षण शक्ति की लाइन लेकर निकाला। तो ये जो निकला है ये गुरुत्व केंद्र निकला, लेकिन इतनी छोटी बॉडीज के लिए सेंटर ऑफ मास माने द्रव्यमान केंद्र और ये दोनों बराबर होते हैं। ठीक, ये हमारे पास रिजिड बॉडी आ गई। अब आपके पास तीन प्रकार की मोशन आपने पढ़ी है, उसकी भी बात कर लें। हमारे पास रिजिड बॉडी साथ में जो अब मोशन आने वाली है, एक तो हमारे पास सीधी गति की मोशन है जो आपने सरल रेखा में गति की है, सरल रेखा में गति माने स्ट्रेट लाइन में जो गति है। दूसरी होती है Translatory Motion, समझ रहे हैं, दूसरी का नाम होता है Translatory Motion और तीसरी का नाम है ROTATIONAL MOTION। तो आपको इनके बारे में जरा समझ लेना चाहिए, क्योंकि उसके बाद ही आप समझ सकेंगे कि किस प्रकार की, क्योंकि अभी से पहले क्या था, मैंने आपको पहले भी बताया, अभी से पहले आपके पास ये बॉडी जो थी वो बहुत छोटी थी, अभी तो बॉडी बड़ी बनी है, तो इस प्रकार की मोशन उसमें आएँगी, तो उसको आपने देखना है। अब तो पहली मोशन मैंने आपको बताया Linear Motion में स्ट्रेट लाइन में जो आप पढ़ चुके हैं। दूसरी Translatory Motion जिसको आप स्थानांतरित गति कहते हैं, ये भी एक लाइन में है। अब इसको दूसरी बात में आप समझिए, ये देखिए, यही एक बॉडी को मैंने नीचे ले लिया। अब ये देखिए सरल रेखा में गति तो ये है, ठीक, ये एक सीधी लाइन में है, लेकिन इस सीधी लाइन के आसपास साथ में इसमें एक बात और है, फिर से ध्यान दीजिएगा, इसमें एक, इसमें एक बात और है, ये देखिए ये इसी तरह जाएगी तो इसके हर कण का, जितने भी इसमें पार्टिकल्स हैं, हर पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट वही है, माने विस्थापन या डिस्प्लेसमेंट जितने भी कण इसमें हैं सबका वही का वही है, वही स्थानांतरित गति होती है। तो आप समझ सकते हैं जितनी भी, अब ये टेढ़ा मेढ़ा भी ऊपर नीचे जा सकता था, हमने इसको सीधा लिया, ये टेढ़ा भी ऊपर जा सकता है, एक वेव की तरह भी जा सकता है, तरंग की तरह भी ऊपर नीचे घूम सकता है, लेकिन जब तक सब पार्टिकल्स का विस्थापन एक है, डिस्प्लेसमेंट एक है, तब तक हम इसे कहेंगे ये स्थानांतरित गति है। ठीक, तो ऑल दी पार्ट, अब इसका ये मतलब हुआ जितनी भी Linear Motion है वो निश्चित रूप से ट्रांसलेशनल मोशन है, लेकिन हर ट्रांसलेशनल मोशन जरूरी नहीं लीनियर हो। अगर ये टेढ़ा होके चले जाता तो लाइन में तो नहीं होता ना जी। आइए एक और मोशन होती है जिसको आप रोटेशन कहते हैं। ये देखिए, इस, अब इस मोशन को देखिएगा, इसमें सारे पार्टिकल की डिस्प्लेसमेंट अलग-अलग है। आप देख सकते हैं वो पार्टिकल जिस पे ये घूम रहा है, वो पॉइंट जिस पर ये घूम रहा है उसको कहते हैं एक्स, एक्सिस या अक्ष हिंदी में, एक्सिस या मतलब एक्सिस नाम ही उनका है जिनका कोई सा भी मूवमेंट नहीं हो रही, उसका नाम एक्सिस है। बाकी पूरा ये घूमता है। और ये अब यहां पर देखिए यही फर्क ट्रांसलेशनल में है और Rotational में। देखिए स-, छोटी बॉडी है तो ट्रांसलेशनल कहिए, Linear Motion कहिए, बात है क्या बॉडी बड़ी बन गई, बड़ी बनने के बाद ट्रांसलेशनल, हर Linear Motion ट्रांसलेशनल होगी क्योंकि स्थानांतरित गति और सरल रेखा में गति बराबर होगी। लेकिन अगर वो सरल रेखा में गति नहीं है, कुछ घूम के आने वाली है, उस केस में आपको मालूम है वो बन जाएगी ट्रांसलेशनल मोशन अगर सब पार्टिकल्स का डिस्प्लेसमेंट सेम है। लेकिन वहीं पर एक फर्क आ गया कि ROTATIONAL MOTION, Rotational वो ही जिसमें डिस्प्लेसमेंट सेम नहीं है। आप देख सकते हैं इस वाली मोशन में क्या हो रहा है, जो एक्सिस वाला पॉइंट है वो सबसे कम मूव करेगा, जो जितना दूर पॉइंट है उतना ज्यादा घूम रहा है। दरअसल एक्सिस की हम डेफिनेशन ही ये बोलते हैं कि वो पॉइंट जिसकी सबसे ज्यादा, जिस पर डिस्प्लेसमेंट शून्य हो, जिसका विस्थापन शून्य हो। अब थोड़ा सेंटर ऑफ मास को भी समझें इसी के साथ। ये देखिए, मान लीजिए एक सड़क है और ये उसके ऊपर एक कार रखी है या बस रखी है। चलिए गिनती के लिए हम ये मान लेते हैं सड़क की लंबाई 60 फुट है और बस हमारे पास 20 फुट की है। अब बस हमारे पास चलकर इस तरह सीधा एक एंड से दूसरे एंड पे जा रही है। तो बस, अब ध्यान दीजिएगा, बस में जो आदमी पीछे से चढ़ा और आगे से उतरा, जो आदमी पीछे से चढ़ा और आगे से उतरा वो क्या बोलेगा जी मैं तो 60 फुट चला हूं। जो आगे से चढ़ा और पीछे से उतरा वो कहेगा मैं 20 फुट चला हूं। समझ रहे हैं बात? जो पीछे से चढ़ेगा वो आगे से उतरेगा, वो कहेगा मैं चला हूं 60 फुट। जो आगे से चढ़ेगा पीछे से उतरेगा वो चाहे कहेगा मैं चला हूं 20 फुट। और एक एंड से दूसरे एंड के बीच में ड्राइवर जो सिर्फ आगे बैठा है, कंडक्टर जो सिर्फ पीछे बैठा है, वो कहेगा मैं 40 फुट चला हूं। अब सवाल यह है, एक ने कहा 20 फुट, एक ने कहा 40 फुट, एक ने कहा 60 फुट। असल में बस कितनी चली? इसीलिए हम बस के सेंटर में एक पॉइंट मानेंगे, जो बस का सेंटर मान लीजिए, वो कितना चला, वो सेंटर ऑफ मास बराबर के उतने चला। तो सेंटर ऑफ मास चलेगा 40। इसलिए ऐसी बड़ी बॉडीज में आपको मोशन जरूरत पड़ती है सेंटर ऑफ मास या द्रव्यमान केंद्र बताने की। मुझे लगता है इनसे आपको कुछ समझ आई होगी कि Translatory Motion, Rotatory Motion, कणों का निकाय ये क्या होता है, रिजिड बॉडी क्या बनती है, Translatory Motion क्या हुए, स्थानांतरित गति, और जो Rotational है उसको हिंदी में आप घूर्णन गति कहते हैं, घूर्णन गति कहते हैं। तो घूर्णन गति, स्थानांतरित गति, सरल रेखा में गति, इन तीनों में आपको फर्क समझ आ गया होगा। तो आपने इस बात को पूरी तरह ध्यान रखना है। ठीक जी, आशा करता हूं ये बात आपको समझ आ गई होगी। तो अगले वीडियो में इसके आगे चलेंगे। धन्यवाद।